क्या आपको पता है कि गूस बंप क्यों आते हैं यानि रॉंगटे खड़े क्यों हो जाते हैं ये सब एविलूसनरी के करण होता है मतलब हर स्पेसीज इस दुनिया में सर्वाइव करती है और उसका एक गोल होता है सर्वाइवल गोल यानि जिन्दा रहने का गोल जैसे कोई बिल्ली मान लो एक कैट के सामने एक डॉग आ गया तब वो कैट उस डॉग से खुद को बचाने के लिए एक दानब की तरह दिखने लगता है क्योंकि उस कैट को गूस बंप आ जाते हैं और नेचर ने एक ऐसा सिस्टम बनाया है ताकि वो कैट गूस बंप की बज़े से औ और ज्यादा डराबनी लगे और सर्वाइब कर सके और यही है नेचर का सिस्टम और इनसान के साथ भी यही होता है यह तो हम सबी जानते हैं कि पहले के समय में इनसान बंदर हुआ करते थे कई साल पहले इनसान के काफी ज्यादा बाल होते थे जैसे किसी बंदर के सरीर पर होते हैं लेकिन evolution के चलते इंसान के सरीर से बाल कम हो गए लेकिन goosebomb का system आज भी रह गया है और अब goosebomb के time पर पूरा skin ही ऐसा दिखता है लेकिन पहले पूरे बाल ही खड़े हो जाते थे और जब हम कोई horror movie देखते हैं तब हमारा सरीर scientifically ये feel करता है कि वो किसी खत्रे में है और तब हमारी kidney के उपर मौजूद adrenal gland से adrenal ion नाम का एक hormone release होता है और वही adrenaline hormones हमारी पूरी बॉड़ी में फैल कर skin के नीचे muscles को trigger करता है और बाल खड़े हो जाते हैं गूसbomb ज़्याद तर डर लगने की बज़े से ही आते हैं यानि जब शरीर को कोई खत्रा मैसूस होता है तब और music सुनते समय गूसbomb इसलिए आता है क्योंकि music बहुत ही intense emotion को हमें feel कराता है तब आपकी body confused हो जाती है कि आखिर मेरे अंदर ये unusable emotions क्यों बन रहे हैं लगता है कुछ तो गड़बड है और body एकदम से alert fight of flight mode को active कर देती है जिसकी बज़े से music सुनने पर goosebomb भी आ जाते हैं और ठंड के समय goosebomb इसलिए आते हैं कि जब पहले के time में इंसान बंदर था तब ठंड लगने पर बाल अपने आप ही खड़े हो जाते थे तब सरीर के बालों में एक blanket of warm ear यानि गर्म हवा बनने लगती थी जिसकी बज़े से सरीर में हलकी गर्मा हट मिलती थी और इसी बज़े से body का temperature भी बढ़ जाता था लेकिन जैसे जैसे हमारे अंदर evolution हुआ वैसे वैसे बाल तो कम होते ही गए लेकिन सरदी लगने पर आने वाले goosebomb का system आज भी हमारे सरीर में मौजूद है अब तो आप अच्छे से समझ ही गई होंगे कि आकेर हमारे goosebomb क्यों आती है इसलिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथी बेल आइकन भी जरूर ओन करें